आज मैं आपके साथ Kali masoor dal की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। ये बहुत ही जल्दी बन के रेडी हो जाती है और खाने में भी बहुत ही tasty लगती है। तो let's start with the recipe. सबसे पहले हमें Masoor dal को सोक कर लेना है। मैं यहाँ पे वन कप दाल ले रही हूँ।
पहले
पहले कुकर में वन टेबल स्पून ऑयल डाल देना। यहाँ पर आप कोई भी ऑयल का यूज़ कर सकते हैं। हाफ़ टेबल स्पून जीरा यानी कि क्यूमिन सीड ऐड कर देना है इसमें। इसे हल्का सा ब्राउन कर लेना है। उसके बाद मैं यहाँ पर ऑनियन डाल यानी कि प्याज डाल रही हूँ। दो मीडियम साइज़ के कटे हुए चॉप कर लेना आपको फाइनली, या फिर ऑनियन को आप ग्राइंडर में भी ग्राइंड करके इसमें डाल सकते हैं। अच्छे से स्टिर कर लेना है आपको। इसका कलर चेंज होने तक इसे पकाना है आपको। प्याज कच्चा नहीं रहना चाहिए, नहीं तो टेस्ट अच्छा नहीं आएगा। इसे अच्छे से आप भून लें। रेसिपी tasty तो है ही, साथ ही साथ ही बहुत ही healthy भी रहने वाली है। यहाँ पे मैंने बहुत ही कम ऑयल का यूज़ करके ये रेसिपी को बनाया है। वन टेबल स्पून आपको अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देना है, एक हरी मिर्च कट करके डाल देना है और दो टमाटो की प्योरी इसमें ऐड करके अच्छे से इसको स्टिर करते रहना है आपको। फिर यहाँ पे कुछ मसाले ऐड करेंगे। दो टेबल स्पून यहाँ पे कोरिएंडर सीड यानी कि धनिया पाउडर ऐड कर देना है, हाफ टेबल स्पून हल्दी का पाउडर और दो टेबल स्पून यहाँ पे रेड चिली पाउडर ऐड कर देना है, कश्मीरी लाल मिर्च, और एक चम्मच यहाँ पे ड्राई मैंगो पाउडर यानी कि अमचूर का पाउडर डाल दे, नमक स्वाद अनुसार डाल दे और इसे अच्छे से स्टर कर ले आप इन सारे मसालों को। मसालों को दो से तीन मिनट तक इसी तरह चलाते हुए पका ले ताकि वो मसाले अच्छे से भुन जाए, कच्चे ना रहें। अगर कच्चे रह जाते हैं तो फिर फ्लेवर अच्छा नहीं आता, इसलिए मसालों को भुनना बहुत ही ज़रूरी होता है कोई भी रेसिपी के लिए। चलाते हुए आपको स्टिर करते रहना है ताकि मसाले जले भी ना। अगर मसाले जल रहे हैं तो आप इसमें थोड़ा पानी भी ऐड कर सकते हैं चाहे तो। देख सकते हैं वीडियो में कि मसाला भुनने लगा है, इसका कलर काफ़ी चेंज हो चुका है और इसमें अच्छी सी एक स्मेल भी आ रही है मसाले की भुनने की। चैनल पर आपको और भी दाल की रेसिपीज़ और healthy रेसिपीज़ मिल जाएंगी जिनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। फिर अब जो दाल हमने सोक किया था वन कप, उसे यहाँ पर डाल देना है और इसे भी अच्छे से स्टिर कर लेना है आपको। स्टिर करने से दाल का टेस्ट और भी अच्छा आएगा। जब हम इस तरह से भून लेते हैं तो उसमें एक अलग ही एरोमा आता है, बहुत ही अच्छा स्मेल आता है। तो इस स्टेप को आप ज़रूर फॉलो करें, स्किप ना करें। फिर इसके बाद यहाँ पर दो कप पानी आप डाल दें। पानी को डालने के बाद आपको इसमें स्पून देसी घी का भी आप इसमें यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर उससे अच्छा और भी टेस्ट आएगा और घी एक healthy ऑप्शन है तो हम उसे यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर पर एक टेबल स्पून घी को ऐड कर सकते हैं और उसे अच्छे से मिक्स कर देना है आपको। इसके बाद आपको कुकर का लीड लगा के टू फोर विसल आने तक दाल को अच्छे से पका लेना है। दाल अब पक चुका है, इसमें तीन से चार विसल आ चुके हैं। अब मैं इसे खोल रही हूँ। इसमें बहुत ही अच्छी स्मेल आ रही है। थोड़ी गाढ़ी हो गई हो तो आप इसमें पानी गर्म करके डाल दें थोड़ा, एक कप जैसी कंसिस्टेंसी आप रखना चाहते हैं। फिर उसके बाद इसमें धनिया डाल देना आपको। कमेंट करके बताएं रेसिपी कैसी लगी और चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर ज़रूर करें।
कट करके।
Thank you so much for watching.